हाय एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने Android Phone को आप iphone कैसे बना सकते हो। आप अपने किसी भी Android Phone को आप iphone वाला लुक कैसे दे सकते हो। इस वीडियो में जो मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ, अगर आप अपने किसी भी फ़ोन पे उसे अप्लाई करते हो तो आपका फ़ोन टोटली iphone में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलिए भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे नहीं हो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। हाँ भाई चैनल को आपको जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि इसी तरह स्मार्ट टिप्स वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो चलिए भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो एक मेरे पास फ़ोन है जिसे टोटली मुझे iphone में कन्वर्ट करना है। इसका कुछ भी iphone जैसा नहीं है, तो मुझे इसे टोटली iphone में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सिंपली अपना प्ले स्टोर आपको ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन होने के बाद सर्च वाले आइकन में क्लिक कर देना है। उस यहाँ से आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आपको सर्च कर देना है आई लॉन्चर, यहाँ पे सर्च कर देना है। जब ये आई लॉन्चर सर्च कर दोगे तो यहाँ पे देख सकते हो इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। इसका लोगो आप देख सकते हो, इसे यही एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। इस तरह का बहुत सारा एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर दिखने को मिलेगा, तो उन सभी को आपको डाउनलोड नहीं करना है। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। अगर ये आपको प्ले स्टोर पर ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो इसका डाउनलोड मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप जाके डायरेक्ट इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो डाउनलोड करने के बाद क्या करना है, आपको ओपन कर देना है। मैं ऑलरेडी इसे डाउनलोड कर लिया हूँ, तो मैं इसे सिंपली ओपन कर दूंगा। ओपन होने के बाद इस तरह का इंटरफेस आपको दिखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, कुछ आपसे परमिशन मांगेगा तो इसे सब यहाँ का आपको परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। यहाँ से सारा परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो परमिशन अलाउ होने के बाद इस तरह का इंटरफेस इस एप्लीकेशन को ओपन होता है दोस्तों। तो यहाँ पे कोई भी परमिशन मांगता है तो इसको आप अलाउ कर सकते हो। उसके बाद में आपको क्या करना है, इस फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, लॉक स्क्रीन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे कैमरा परमिशन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे फिर से परमिशन मांगेगा तो इसे आप, आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद में फिर से यहाँ सेकेंड वाले लिसन नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जब इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आई लॉन्चर को आपको ओपन कर देना है। यहाँ पे आई लॉन्चर को आपको ओपन करके बैक कर देना है। बैक होने के बाद एक्सेसिबिलिटी पे आपको क्लिक कर देना है। एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको क्या करना है, इसमें आई लॉन्चर को आपको फिर से ओपन कर देना है। इसको ओपन करने के बाद अलाउ कर देना। अलाउ करने के बाद फिर से आपको बैक आ जाना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, इनेबल टू लॉक स्क्रीन पे आपको क्लिक कर देना है। जब भी आप इनेबल टू लॉक स्क्रीन पे क्लिक कर दोगे तो इस तरह के इंटरफेस आपको दिखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको पासवर्ड एक चूज कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हो इस वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। आप चाहते हो तो अपने फ़ोन में लॉक लगा सकते हो, आप नहीं चाहते हो तो नहीं लगाना है, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो मैं चाहता हूँ तो यहाँ पे कोई भी मैं एक लॉक दे देता हूँ, या मैं अपना होम स्क्रीन पासवर्ड यहाँ पे कोई डाल देता हूँ। उसके बाद में आपको क्या करना है, बैक चले आना है। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद इनेबल वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। इसको आपको ऑन कर देना है। इसे जब भी ऑन कर दोगे तो यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे यहाँ पे मैं यहाँ से नीचा करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आईफोन का नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन यहाँ पे चला आया है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो आप। आप तो आपको क्या करना है, इस नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद बैक चले आना है। बैक आने के बाद में आपको क्या करना है, कंट्रोल सेंटर वाले ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो भाई मैं आपको बता दूं, यहाँ पे मैं आपको बेसिक सेटिंग बता रहा हूँ, इसमें बहुत सारा सेटिंग है वो मैं आपको सभी नहीं बता सकता, मैं आपको इंपॉर्टेंट सेटिंग बता रहा हूँ जो जिसे आप ऑन कर सकते हो। उसके बाद में इसमें क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन में इनेबल टू कंट्रोल सेंटर में इस वाले ऑप्शन को आपको इनेबल कर देना है। इसमें जब भी इनेबल कर दोगे तो इस साइड भी वो वाला ऑप्शन आ जाएगा कंट्रोल सेंटर वाला, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो टोटली यहाँ आईफोन का कीबोर्ड ये टोटली आईफोन का कन्वर्ट हो चुका है। जो यहाँ पे नोटिफिकेशन बाहर आता है वो टोटली यहाँ पे देख सकते हो आईफोन में कन्वर्ट हो चुका है। तो उसके बाद में आपको क्या करना है, इस साइज वाले ऑप्शन में आना है, आपको साइज वाले ऑप्शन में आना है। मैं उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, इस फ़ोन का जो पुराना नोटिफिकेशन बार था वो ऐसा कुछ दिख रहा था, यहाँ पे देख सकते हो ये मेरा पुराना वाला था दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो जो आईफोन वाला है वो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो। तो आपको क्या करना है, इस साइज वाले ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। साइज़ वाले ऑप्शन में जब भी क्लिक कर दोगे तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन को आपको फुल्ली बढ़ा देना है। इससे क्या होगा वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो ऐसा स्कोर करता हूँ तो जो मेरा पहले वाला मोबाइल का नोटिफिकेशन बार है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो आपको क्या करना है, इसको आपको टोटली बढ़ा देना है। इससे ये होगा कि आप जब भी ऐसे स्कोर करोगे तो आपका आईफोन वाला यहाँ पे देख सकते हो नोटिफिकेशन बार शो होगा। यहाँ पे देखते देख सकते हैं जब भी मैं इसको स्कोर करता हूँ तो आईफोन नोटिफिकेशन बार यहाँ पे शो हो रहा है। तो आपको इसे फुल्ली आपको बढ़ा देना है साइज। उसके बाद में बैक चले आना है। बैक आने के बाद में आपको क्या करना है, इस एक्टिविटी टच पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आपको दिखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, इनेबल एक्टिविटी टच वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है, इसको आपको ऑन कर देना है। इसको जब भी ऑन कर दोगे तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे बैक करने वाला एक बटन आ गया है जो आईफोन हर एक आईफोन में होता है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो या इसे इस पर आपको क्लिक करोगे तो यहाँ से डायरेक्ट आप होम स्क्रीन पे भी जा सकते हो। अपने मोबाइल को बहुत सारा आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। इस पर जब भी क्लिक कर दोगे तो यहाँ यहाँ अपने फ़ोन का कंट्रोल कर सकते हो। मान के चलिए मुझे होम स्क्रीन पे जाना है तो यहाँ पे डायरेक्ट मैं इसे होम स्क्रीन वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो डायरेक्ट ये टोटली यहाँ से कट जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो तो यहाँ से आप इसे ऑफ ऑन कर सकते हो। यहाँ से बहुत सारा आप काम कर सकते हो। इसमें बहुत सारा सेटिंग दिया गया है जो यहाँ से आप कर सकते हो। उसके बाद में आपको क्या करना है, स्क्रॉल करके आपको नीचे चले जाना है। स्क्रॉल करके जब भी नीचे जाओगे तो यहाँ पे आइकन का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप चाहते हो इसका आइकन चेंज करना तो वो भी यहाँ से आप कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ से इसका आइकन भी यहाँ पे चेंज कर दिया हूँ। तो यहाँ पे आपको जो आइकन अच्छा लगता है वो यहाँ पे इसका रख सकते हो। मुझे यही अच्छा लगता है तो मैं यही रखूँगा। उसके बाद में फिर से आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद में आपको क्या करना है, मेक डिटेल्स, यहाँ पे मेक डिटेल्स लॉन्चर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है, आईफोन लॉन्चर में आपको क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद आपका फ़ोन टोटली iphone में कन्वर्ट हो जाएगा। अभी तक ये कोई मेरा iphone में कन्वर्ट नहीं है, मेरा खाली यहाँ पे नोटिफिकेशन बार ये सब iphone में कन्वर्ट हुआ है। मेरा फ़ोन अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो जो मेरा फ़ोन है अभी iphone में यहाँ पे कन्वर्ट नहीं हुआ है। तो आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद इस वाले ऑप्शन में आईफोन लॉन्चर में आपको इसको आप इनेबल कर देना है। जब इसे इनेबल कर दोगे तो ये आपका फ़ोन जो टोटली यहाँ पे iphone में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो मेरा फ़ोन जो है टोटली iphone में कन्वर्ट हो चुका है। तो ऐसे ही आपको कर लेना है। इसका इस एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारा आपको सेटिंग दिखने को मिलेगा दोस्तों, तो आपको सभी आपको कर लेना है। वो मैं आपको सभी नहीं बता सकता, बहुत सारा सेटिंग है, आपको छेड़छाड़ करके आपको सीख लेना।
तो।
तो चलिए दोस्तों वीडियो यही थी, और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा कर ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि इसी तरह स्मार्ट टिप्स वीडियो आपका भाई आपके लिए लाता रहता है। चलिए दोस्तों बाय।